आज हम एक पोएट्री के बारे में पढ़ने जा रहे हैं जिसे लिखा है ROBERT FROST ने। अब ROBERT FROST जो है वो उनका पूरा नाम है रॉबर्ट ली फ्रॉस्ट। उनका जन्म 1874 में हुआ था और उनकी मृत्यु 1963 में हुई थी। ROBERT FROST अमेरिका के मशहूर पोएट थे। क्योंकि ROBERT FROST एक अमेरिकन पोएट है तो वो रहते थे अमेरिका में, लेकिन उन्हें अपनी पहचान लिटरेरी वर्ल्ड में बनानी थी, तो इसके लिए वो चले गए इंग्लैंड। जब वो इंग्लैंड गए तो वहाँ पर उनकी मुलाकात हुई एडवर्ड थॉमस से। एडवर्ड थॉमस का पूरा नाम फिलिप एडवर्ड थॉमस था। वो एक ब्रिटिश पोएट, एसेइस्ट और नॉवलिस्ट थे। तो 1912 में जब उनकी मुलाकात ROBERT FROST से हुई तब वो लोग बहुत अच्छे दोस्त बन गए। बाद में जो ROBERT FROST थे वो वापस अपने देश आ गए और दो साल के बाद 1915 में उन्होंने एक पोएट्री लिखी। अब इस पोएट्री को उन्होंने अपने दोस्त एडवर्ड थॉमस के लिए एक जोकिंग वे तरीके में लिख दिया। एज अ जोक उन्होंने ये पोएट्री अपने दोस्त एडवर्ड थॉमस के लिए लिख दी। लेकिन एडवर्ड थॉमस ने इस पोएट्री को दिल से लगा लिया क्योंकि उन्होंने ब्रिटिश आर्मी में 1915 में अपना नाम एनलिस्ट करवाया था ताकि वो लड़ सके फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। मगर वो बैटल ऑफ एरिस हार चुके थे 1917 में और उन्हें अपने इस फैसले का पछतावा था। अब जो एडवर्ड थॉमस थे वो अपने इस फैसले को गलत मानते थे क्योंकि उनके दो साल बर्बाद हो चुके थे उस बैटल में। तो जब ROBERT FROST, जो कि उनके दोस्त थे, जो लेखक थे, अमेरिकन राइटर थे, उन्होंने जब एक पोएट्री को एडवर्ड थॉमस के लिए लिखा जिसका नाम था the road not taken, मतलब जो रास्ता मैंने नहीं लिया, तो ये पोएम उन्होंने एज अ जोक उनके दोस्त के लिए लिखी थी, लेकिन एडवर्ड थॉमस ने ये बहुत सीरियसली ले लिया। चलिए देखते हैं इस पोएम को stanza wise. Two roads diverged in a yellow wood. Two roads diverged in a yellow wood. इस लाइन का मतलब ये है कि जो स्पीकर है वो वॉक कर रहे हैं एक फॉरेस्ट में जहाँ पर बहुत सारी पत्तियाँ हैं जो पीली पड़ चुकी हैं, और जाहिर सी बात है ये ऑटम का सीज़न है क्योंकि ऑटम के सीज़न में ही पत्ते येलो होते हैं। And sorry I could not travel both and be one traveller. जो स्पीकर है वो इस बात का रिग्रेट है उन्हें कि वो दोनों रास्तों पर नहीं चल सकते क्योंकि है तो वो एक ही इंसान, अब दो रास्तों पे एक साथ कैसे चलेंगे। Long I stood and looked down, one as far as I could. अब इस लाइन का मतलब ये है, मैं बहुत देर तक उस रोड पर ठहरा रहा और देखने की कोशिश कर रहा था कि कौन सा रास्ता कहाँ तक जाता है। To where it bent in the undergrowth. अब जो स्पीकर है वो कहता है कि मैं बहुत दूर तक नहीं देख पाया क्योंकि जंगल बहुत डेंस था, बहुत घना था और जो रोड थी वो बिल्कुल भी सीधी नहीं थी।
Then took the other as just as fair and having perhaps the better claim, because it was grassy and wanted wear. अब जो स्पीकर है उसने दूसरा रास्ता चुन लिया और उसने उस रास्ते को इस तरह जज किया कि ये ज़रूर एक गुड चॉइस है पहले रास्ता की तरह ही। उसने ये सपोज़ किया कि ये एक बेटर ऑप्शन हो सकता है दोनों रास्तों में से, क्योंकि ये रास्ता ग्रासी भी है यानी कि बहुत सारे पत्तों वाला भी है और लेस वोन भी है। लेस वोन यानी कि ये रास्ते पे ज़्यादा चला नहीं गया। Though as for that the passing there had worn them really about the same. अब जो स्पीकर है क्योंकि उसने दूसरा रास्ता चुन लिया है, दूसरी रोड चुन ली है अपने लिए, तो वो सोचता है कि ये दोनों रोड्स जो हैं वो या तो बहुत ज़्यादा इन पे लोग चल चुके होंगे या फिर बहुत कम या फिर इक्वली लोग चल चुके होंगे इन रास्तों पर। And both that morning equally lay in leaves no step had trodden black. जो स्पीकर है वो अपने ही सेंटेंस के ऊपर जोर डालते हुए कहता है कि दोनों रास्ते पत्तियों से ढके हुए थे और दोनों ही रास्तों पर जो लोग हैं वो कम चले हैं, और ये इसका इस बात का ये सबूत ये है कि जो पत्तियाँ हैं वो रोड पे ज़्यादा काली नहीं हैं, क्योंकि जब लोग लीव्स के ऊपर चलते हैं तो वो लीव्स ब्लैक हो जाती हैं, लेकिन ये रोड पे लीव्स ब्लैक ज़्यादा नहीं हैं। तो इससे ये ऑथर जो है वो अज्यूम करता है कि ज़्यादा लोग नहीं चले हैं इस रास्ते पर। Oh, I kept the first for another day. Speaker ये कहता है कि मैंने पहला वाला रास्ता किसी और दिन, दिन के लिए, किसी और डेट के लिए जाने के लिए छोड़ दिया है। Yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. लेकिन अचानक से ROBERT FROST जो है वो कॉन्ट्रडिक्ट करते हैं अपने सेंटेंस को कि एक रोड दूसरे रास्ते पे चलती है, फिर वो रोड एक और रोड से कनेक्ट होती है, फिर उससे एक और रोड कनेक्ट होती है, ऐसे तो मैं कभी भी अपनी पहली रोड पे जाने का मुझे मौका मिलेगा ही नहीं। I shall be telling this with a sigh, somewhere ages and ages hence. अब जो स्पीकर है वो इमेजिन करता है कि कहीं दूर फ्यूचर में मैं बड़े ही अफसोस के साथ अपनी ये कहानी कहूँगा कि मैंने अपनी एक चॉइस ऑफ रोड को चुना था। Two roads diverged in a wood, and I, I took the one less travelled by, and that has made all the difference. अब जो स्पीकर है वो इस तरह बात कर रहे हैं जैसे कि वो पीछे मुड़कर देख सकते हैं फ्यूचर में से अपने पास्ट को। वो ये स्टेट करते हैं कि किस तरह उन्हें एक मुश्किल और डिफ़िकल्ट सिचुएशन का सामना करना पड़ा जहाँ पर उन्हें चूज़ करना था दो रोड्स में से, और उन्होंने उस रास्ते को चुना जहाँ पर लोग बहुत कम जा चुके हैं। The, the way the road that was less travelled. और यही कॉन्सिक्वेंस है, यही वो डिसीजन है जिसने बहुत बड़ा फ़र्क लाया है ऑथर की ज़िंदगी में।
चलिए थीम्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अब इस पोएम में दो थीम्स का जिक्र किया गया है। फर्स्ट थीम है चॉइसेस एंड अनसर्टनिटी। तो ऑथर जो है वो फर्स्टली सौरों में है कि वो दोनों रास्तों पर नहीं चल सका, क्योंकि दोनों रास्ते अलग-अलग एक्सपीरियंस देते हैं और वो दोनों उन एक्सपीरियंसेस को नहीं जी सका। क्योंकि ऑथर के पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि वो एक हद तक ही एक रास्ते को देख सकते हैं और उनके पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन है। और इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन होने की वजह से वो बहुत देर तक सोचते हैं कि क्या ये जो रास्ता मैं चुन रहा हूँ क्या वो सही है या नहीं। पर अल्टीमेटली उन्हें एक ना एक रास्ते पर चलना ही पड़ता है, क्योंकि वो दोनों रास्तों पर नहीं चल सकते। तो वो बहुत ही पेनफुली ये फैसला लेते हैं कि वो दूसरा रास्ता चुनेंगे। एक और थीम है जो कि है इंडिविजुअलिज्म एंड नॉन कॉन्फॉर्मिटी। अब जो स्पीकर है वो उसने एक मुश्किल सिचुएशन का सामना किया है और उसने देखा कि दोनों रोड्स अपने अपनी जगहों पर डाइवर्ज होती हैं, लेकिन उसने वही रास्ता चुना जो लेस ट्रैवल्ड था, बजाय उस रास्ते पे चलने के जो कि वेल ट्रैवल्ड पाथ था। तो ये दर्शाता है कि स्पीकर जो है अपनी इंडिविजुअलिज्म को ज़्यादा अहमियत देता है अपनी कन्फॉर्मिटी के ऊपर। कन्फॉर्मिटी का मतलब होता है कुछ स्टैंडर्ड्स, कुछ रूल्स, कुछ लॉज जो कि ह्यूमन बिहेवियर के ऊपर है। ये स्वाभाविक है कि अगर कोई रास्ता बेहतर दिखता है तो लोग उस पर चलते हैं, लेकिन इसने स्पीकर ने अपना खुद का इंडिविजुअलिज्म दिखाया है, अपना खुद की चॉइस लेकर। अब देखिए दोस्तों, कई बार लाइफ में ऐसे मौके आते हैं जहाँ पर हमें चूज़ करना पड़ता है दो रास्तों में से या फिर दो से ज़्यादा रास्तों में से, और हमें पता नहीं होता कि कौन सा रास्ता बेहतर है, और हम किसी एक रास्ते पर चल देते हैं। अब या तो वो रास्ता हमें सक्सेस दे सकता है या फिर रिग्रेट। अगर सक्सेस मिल भी जाए तो भी हम दूसरा रास्ता जो हमने छोड़ दिया है वो एक एक्सपीरियंस है जो हम छोड़ देते हैं, और एक इंसान दो रास्तों पर नहीं चल सकता। तो ये जो पोएम है रोड नॉट टेकन, इसे कॉलेज स्टूडेंट्स ने भी बहुत ज़्यादा पसंद किया है और इसे बहुत सीरियसली लिया है। पोएम सिंबलाइज करती है कि जो रास्ता हम चूज़ नहीं करते अपनी ज़िंदगी में वही है road not taken. Thank you for watching my video. Do hit the bell icon if you want to be notified again.